हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो दोस्तों आज बताने वाली हूँ मैं आपको कि छोटे से छोटे पॉट में हम कौन-कौन से प्लांट लगा सकते हैं और कितनी आसानी से ये प्लांट हो जाते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे प्लांट इसमें ऐसे हैं जो काफ़ी बेशरम हैं। आप हल्की सी मिट्टी का टच उसमें देंगे तो वो उसी में ग्रो हो जाएंगे, कितना ही छोटा प्लांट हो आपका। तो आज यही बताने वाली हूँ मैं वीडियो में, देखिएगा लास्ट तक वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो आप सभी तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं वो प्लांट और पॉट जिसमें ये प्लांट अच्छे से ग्रो हो जाएं। तो सबसे पहला प्लांट जो है ये है देखिए जेड प्लांट। जेड प्लांट की कटिंग आप आसानी से लगा सकते हैं और छोटे से छोटे पॉट में ये लग जाता है। और बेशरम ही बोलूँगी क्योंकि ये इसकी जो कटिंग है बहुत आसानी से लगने वाली है, तो आप इसको लगा सकते हैं। अगला जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है स्नेक प्लांट और ये ड्वार्फ वैरायटी का है, तो ये भी बहुत छोटे से पॉट में लग जाता है। ये मेरी एक बोतल का ढक्कन है, तो देखिए मैंने इसी में इसको लगा दिया था, इसका छोटा सा बेबी प्लांट उसी में देखिए कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है। ये ये मेरे पास दो ढक्कन थे, दोनों में लगा दिया था, तो कितने अच्छे से हो रहा है। तो आप इसको लगा सकते हैं, बेबी प्लांट आते हैं निकलते हैं प्लांट में से, उसको आप लगा दीजिए। नेक्स्ट प्लांट है देखिए हमारा ये टर्टल वाइन। तो टर्टल वाइन को भी आप एक छोटी सी बाउल, देखिए मेरे पास ये ख़राब हो गई थी मेरे घर में, और ये किचन से निकलने वाले भी काफ़ी सारे ऐसे डब्बे हैं जिसमें आप यूज़ कर सकते हैं। छोटे से छोटे पॉट या कोई बाउल, उसमें भी आप लगा सकते हैं इसको। और इसकी कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है। ये भी बेशरम प्लांट कहूँगी मैं इसको, कहीं पे भी गिर जाए वहीं पे ये ग्रो हो जाती है। तो देखिए ये है क्रिपिंग इंच और ये भी टर्टल वाइन की ही वैरायटी होती है। ये भी काफ़ी बेशरम होती है, कहीं पे भी गिर जाए वहीं पे ग्रो हो जाती है, लेकिन बहुत सुंदर लगती है। तो आप देख सकते हैं कितना छोटा सा ये ढक्कन है, नीचे का जो हिस्सा है मैंने कर लिया है यूज़ बड़े प्लांट लगाने के लिए, और ये ऊपर का हिस्सा है जो ढक्कन की साइड का है उसे मैंने ऐसे हैंग कर दिया, लटका दिया है। और देखिए कितनी सुंदर से ये लग रहा है और चल रही है इसमें आसानी से ये। तो आप छोटे से छोटे पॉट में लगा सकते हैं। अगला जो प्लांट है वो है पोर्चुलिका। तो पोर्चुलिका को भी आप आसानी से लगा सकते हैं, छोटी सी बोतल में ये लग जाती है और इसकी भी जो कटिंग है बहुत बेशरम है। ये जो देसी वाली पोर्चुलिका है ये भी आसानी से लगा सकते हैं आप। नेक्स्ट प्लांट देखिए, आप ये देख रहे हैं वॉटरिंग जू, और ये बोतल का ऊपर का हिस्सा मैंने अलग यूज़ किया है और ये नीचे का हिस्सा है। तो इसमें मैंने देखिए एक ये खरगोश का इसको फेस दे दिया है और इसी में मैंने इसको लगा दिया है। और ये बनाई थी मैंने रेलगाड़ी, तो इसमें भी मैंने काफ़ी सारे प्लांट लगा दिए हैं। ये छोटी-छोटी जो बोतल हैं इसी में भी देखिए कितने आसानी से सिंगोनियम है, ये चल जाता है आसानी से, इसको भी आप लगा सकते हैं और कितने प्यारे क्यूट से लगते हैं। छोटे-छोटे पॉट पे आप पेंटिंग कर लीजिए, बहुत ही सुंदर लगते हैं ये। और ये देखिए रियो प्लांट है, इसको मैंने लगा दिया है। और ये प्लांट भी आप बेशरमी मानिए कि इतने सारे बेबी प्लांट निकलते हैं इसमें, आप इसे कहीं पे भी ग्रो कर दीजिए वहीं पे हो जाता है। और देखिए ये मौसम कितना सुहाना है, बहुत अच्छा मौसम चल रहा है इस टाइम पे कटिंग का, तो आप अच्छे से कटिंग लगा सकते हैं, आपकी आसानी से ग्रो हो जाएंगी इन प्लांट्स की कटिंग। और ये मटकी में मैंने लगाई हुई है पोर्चुलिका, तो देखिए कितनी सुंदर तरीके से चल रही है।
तो देखिए इस तरीके की छोटी छोटी सी मटकियाँ घर में निकलती रहती हैं, पूजा वगैरह करते हैं हम उसी में। और ये भी एक मैंने लगा दिया है इस तरीके की बोतल में ये वाइन। और देखिए ये कितना सुहाना मौसम हो रहा है, सुबह का समय है और बादल छाए हुए हैं आकाश में। तो आप इस तरह इस समय पे भी कटिंग लगा सकते हैं। और ये देखिए एक छोटा सा जो साबुन आता है बर्तन साफ़ करने के लिए, एक्सो का डब्बा है ये। तो मैंने इसको भी नहीं फेंका और इसमें भी छोटे से छोटा प्लांट लगा दिया है। और ये जो मिठाई वगैरह के डब्बे आते हैं प्लास्टिक के घरों में, तो ये मैंने यूज़ किया और इसमें लगा दिया है मैंने ये पोइंसेटिया का प्लांट और इस पर बना दिया है मैंने देखिए क्यूट सी स्माइल। तो देखिए एक छोटे से पोट में है ये मैक्सिकन पिटूनिया, काफ़ी सुंदर इस पर फ्लावर आते हैं और इसमें से भी बेबी प्लांट लगा सकते हैं आप और इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं, काफ़ी आसानी से हो जाती है। और ये एक और बोतल में मैंने लगाई हुई है क्रिपिक इंच। तो छोटे छोटे से जो पोट होते हैं उनमें ये छोटी छोटी सी कटिंग आप लगा सकते हैं और काफ़ी सारे सुंदर प्लांट आप बना सकते हैं। और ये जो देख रहे हैं ये भी मैंने एक हैंगिंग पोट अपने घर में ही बनाया है। मैंने इसको देखिए हैंग कर दिया, इसमें लगाया मैंने अजवाइन का प्लांट। काफ़ी सारे मैंने ये प्लांट बना लिए हैं अजवाइन के। और देखिए इसमें लगाया है मैंने ये लाल सा, छोटी सी बोतल थी, नीचे का हिस्सा मैंने यूज़ किया, ऊपर का कहीं और यूज़ किया। तो देखिए इसमें मैंने कटिंग लगा दी और ये आसानी से ये हो गई हैं ग्रो। आप भी कर सकते हैं इस तरीके से ये कटिंग तैयार और इसकी बाउंड्री बना सकते हैं। ये देखिए ये है कोलियस का प्लांट। कोलियस की कटिंग भी आप छोटे से छोटे जो आपके पास पॉली बैग होते हैं या बोतल होती है छोटी से छोटी, उसमें लगा सकते हैं और बड़ा प्लांट आपका बन के तैयार हो जाता है आसानी से और छोटे से छोटे पॉट में लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने कटिंग ही लगाई थी और कितने सुंदर तरीके से चल रही है। काफ़ी सारे देखिए मैंने पॉली बैग में लगाए हैं, जो दूध की थैलियाँ आती हैं, दही की आती हैं, उन्हीं को मैंने यूज़ किया है। और ये दो पोट आप ये और देखिए ये भी मैंने पेंट करके हैंग कर दिए हैं और इनमें भी मैंने देखिए कटिंग लगाई हुई है। बहुत आसानी से चलने वाले ये प्लांट होते हैं, तो आप इनको भी लगा सकते हैं। इसमें एक में डेविल्स बैकबोन लगा है, एक में लगा हुआ है मैक्सिकन पिटूनिया। और देखिए ये है पत्थर चट्टा, एक छोटा सा ये जो आप देख रहे हैं ट्रे है, इसमें भी मिठाइयाँ आती हैं। तो ये मैंने यूज़ किया कटिंग लगाने के लिए। और पत्थर चट्टा की कटिंग तो आप कितना भी पत्ता भी डाल दीजिए उसी से ग्रो हो जाता है इसका प्लांट। और देखिए ये हैं जो बोतल लगी हुई है, मैंने आपको दिखाया था बना के हैंगिंग झूला, तो इसमें भी मैंने पोर्चुलिका लगाई हुई है। और ये है पीस लिली, तो ये भी देखिए छोटे से पोट में लगी हुई है, कितनी आसानी से हो जाते हैं और इन्हें इधर से उधर रखने में भी आसानी होती है। देखिए एक सिंगोनियम की कटिंग मैंने लगाई हुई है और देखिए इस पर छोटी सी बटरफ्लाई बैठी हुई है, कितनी प्यारी लग रही है। और बटरफ्लाई या चिड़िया की चहचहाहट तो अच्छी लगती है। जब आपके पास प्लांट्स लगे होते हैं, गार्डन होता है, तो बहुत ही अच्छा सुकून मिलता है मन को। और देखिए छोटे छोटे से प्लांट आप देख रहे हैं, छोटे छोटे पॉट में लगे हुए हैं। एक ही प्लांट से आप कई सारे प्लांट बना सकते हैं बहुत आसानी से। और एक ही छोटा सा चार इंची पॉट है, इसमें भी मैंने देखिए ये एक छोटा सा प्लांट लगाया हुआ है विनका का। तो ये भी देखिए फ्लावर आ रहा है इस पर और आसानी से हो जाते हैं। बस आप पानी का ध्यान रखें कि किस प्लांट में कितना पानी देना है और आपके प्लांट आसानी से चल जाएंगे।
और ये कुछ मैंने जो कटिंग आप देख रहे हैं, ये अजवाइन की है, अच्छे से ग्रो हो रही है। तो देखिए प्लास्टिक की बोतल जो होती है उन्हीं से मैंने रैबिट बनाया हुआ है और इसमें चलाई हुई है मैंने देखिए ये स्वीट पटैटो। और काफ़ी सारे मैंने इस तरीके के पॉली बैग में जो है प्लांट तैयार किए हुए हैं, आप भी कर सकते हैं। अगर आपके पास पोट नहीं है तो आप प्लास्टिक के जो बोतल आती हैं उनमें जो आटे के पैकेट आते हैं, सरफ के आते हैं, बेसन के आते हैं, चाय पत्ती के आते हैं, तो उनमें आसानी से आप प्लांट लगा सकते हैं। और कटिंग अगर आपके आसपास है तो वहाँ से लेकर आप अपने गार्डन की शुरुआत कर सकते हैं और बिल्कुल फ्री में आपकी ये शुरुआत हो जाएगी, तो एक पैसा भी आपका खर्च नहीं होगा और आपके पास प्लांट भी तैयार हो जाएंगे। फिर धीरे धीरे आप अपना गार्डन बढ़ाते चले जाएंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे प्लांट और पोट जिसमें आप आसानी से कटिंग लगा सकते हैं और आसानी से ये प्लांट हो सकते हैं तैयार। बिल्कुल कबाड़ में भी लगा सकते हैं, जो कबाड़ से तैयार प्लांटर होते हैं तो उनमें भी आप इनको लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ आपसे किसी नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.